कर लेते हैं चुछ चार्ट करते हैं अच्छा जो स्ट्रॉंग फिल्ड वीक फिल्ड यह लेगेंड है इनके लिए एक सीरीज बताई गई जिसका हम बोलते हैं स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज इसमें लो ओर्डर से लेकर के हाई ओर्डर तक सब को अरेंच कर दिया गया कि वैस स अगर सीरीज आपको याद हो जाएगी तो आपके बहुत अच्छा रहेगा थेल्फुल रहेगा तो सीरीज की बात करते हैं यह जो डाइग्राव है यह तो उसके हैं आपका कैसे स्प्लिटिंग हो रही है सिरीज क्या है देखो I-, BR-, SCM, CL- S-2, F-, OH, OX, S2O, NCS फिर EDT आता इथा इथाइलीन डाइम क्या बोलते देशको EDT येको टेट्रा एसिटेट और फिर अमोनिया फिर EN इथाइलीन डाइमीन फिर CN- फिर सबसे ज्यादा स्ट्रॉंग कौन सा है, कार्बोनिल C-O, सबसे ज्यादा स्ट्रॉंग है इसके बहुत साही है इस शार्ट फॉर्म नेट पे भी दिये हुए एक ये लिखा हुआ है अगर इससे आपको याद हो जाए तो इससे याद कर लेना इसी और से याद हो जाए कुछ खास ऐसा बन तो नहीं रहा सीकेंट्स हाँ हाँ आई बरवादी, शनी, कल्से, फरार O, ऑक्जिलेटो, पानी नशा, EDTA, अमोनिया, इन CN- and Canada, कुलम्बो हाँ ना? अरे, PDF में चला जाएगा फिल का PDF भी तो मैंने नहीं बेजा है मैसेज डाला आप लोगोंने मैं, PDF बेज दीजेए आया तो नहीं मैसेज PDF के लिए कि मैं आप लेक्षर का PDF नहीं डाला कोई मैसेज देगा करते हैं कैसे कहां पर हमारी थूड़ी से कैसे कैसे क्रिस्टल फील्ड स्प्लेटिक में वाकी और बाते जो समझाती है इस होels कrafो यह यह सारी चीजे समय में आ गई बेटा हो जादा है, डेल्टा टी आपका कम है अधर बढ़्ता कि अधर खोफ़्य। और जादा क्यों है? कि इसके बताएं कोई हैं? नेको डेल्टा होई चो लिगेट्स हैं, कितने ओंटाइडराग फील में? 6 लिगेट्स है, वह कितने लिगेट्स हैं? 4 लगे हुए. तो फील्ड करियाट होगी, 6-KE ACODIM तो जादा होगी, और अगर 4-KE ACODIM तो कब? तो इस देल्टा O की यह कोगी स्प्लिटिक पॉक्टाइटर फील्ड में जादा होगी और अगर अगर बात करे की डेल्टा T ची ऑर डेल्टा O में क्या रिलेशन था? तो ये था 4 by 9 और अगर हम लोग देखे square planer में splitting अभी आ रही है अगर square planer में splitting देखें तो ये आती है 1.3 delta ओ ये अपना किस लेबस का है advance का और ये दोनों mates में कूँद पुछे लग ठीक है अब देखें अब हम बात कर रहे हैं कि splitting करनी है configuration लिखने है हमको T to G और E G में पहले हम देख लेते हैं किसके लिए octahedral के ठीक तो अगर weak field legend है तो क्या configuration होगा और strong field legend है तो क्या configuration होगा ये देखते हैं क्योंकि configuration के आगे सारी कहानी T1 का देखते हैं पहले T1 अगर है तो कैसे भरे तो अगर octahedral field है तो आपको पता है दो set बनते हैं न E G और T2 G का E G में आपके 2 हो गए और यहाँ पे कितने हो गए इनिशियली तो अगर D1 को फिल करना है तो सीदे सीदे वन यहां पे आ गया ठीक अगर वीक फिल्ड लिगेंड है तो तीछे वाले में पहले बढ़ेंगे एक यहां पे भर गया और strong field अगर लिगेंड है तो आप देख सकते हो कि strong field में भी situation यही रहनी है तीन में भढ़ना है तो एक बढ़ देंगे, यह दो क्या रहेंगे खाली रहेंगे यहाँ पे भी एक बढ़ दिया ठीक है, यह original वाले है और यह क्या है, after splitting तो अगर ध्यान से देखो आप तो configuration क्या रहता है इसमें T2G1 EG0 यहाँ पे भी configuration same to same मिल रहा है T2G1 EG0 इसका मतलब अगर D1 configuration है तो field का कोई effect नहीं है दोनों के case में आपका same to same configuration अपको मिल रहा है अगर हमको यहाँ पे CFSE निकालनी है, तो same ही आएगी configuration same है तो दोनों से तो CFSE कैसे निकालते थे यहाँ पे हम लोग कितना लेते थे प्लस का 0.6 delta O और यह नीचे वाले part के लिए क्या लेते थे माइनस का 0.4 delta O प्लस pairing energy तो यहाँ पे अगर देखे हम तो इसमें EG में तो कोई electron है यह नहीं तो EG के लिए क्या हो जाएगा multiplied by 0 और यह वाला minus 0.4 delta O multiplied by 1 एक electron है तो 1 कर दिया pairing देख लेते हैं यहाँ पे भी एक ही electron था कोई pairing नहीं थी और final में भी कोई pairing हुई नहीं तो P की जगे पे कुछ आएगा नहीं P multiplied by जी हाँ तो यह excited ही तो है यहाँ पे तो कुछ pairing का concept ही नहीं आ रहा है चाहे strong field हो चाहे big field अब क्या value आ जाएगी यह factor 0 है यही factor आएगा तो D1 configuration में दोनों में CFSE क्या आ जाएगी यही आ जाएगी अब D2 में देख लें D2 D3 तक यही चलेगा D2 में भी same to same चीज आएगी एक दो भड़ दिये यह original है फिर यहाँ पे क्या है EG और यहाँ पे क्या है D2 G इसको पेयर करके रख दिया था यह पेयर नहीं करना है यह धियान नहीं यही point पिस हुआ था यहाँ पेयरिंग कब करनी है पहले देखो filling कैसे हो नहीं है पहले नीचे वाले में filling होगी strong field अगर ligand है तो पहले नीचे वाले में filling होगी तो मालनो हमको 3 भरना है नीचे वाले हम भर दिया अब अगर D3 configuration है तो 3 ऐसे भर देंगे लेकिन अगर D4 आ गया तो क्या करेंगे ऊपर नहीं जाएंगे यह नीचे वाले में ही भरेंगे D4 फिर D5 फिर D6 ऐसे डब्लिंग करनी है पेरिंग ऐसे करनी है यह पेरिंग हो जाए उसके बाद उपर वाले पे हमें जाना है strong field लिगे एक एक करके देखते हैं अभी D10 तक जब जाओगे तो सब आपको हाँ इस रूल को पकड़के ही चलना है कि पहले एक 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 फिल करना है बस strong field में difference क्या आएगा weak field है एक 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 फिर एक फिर और चाहिए तो फिर नीचे से फिर डबल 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 ऐसे ठीक है 10 maximum भर सकते हैं लेकिन अगर strong field है तो कैसे भरना है one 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 फिर उपर नहीं जाना है यही पर डबल फिर दूसरा यहां पर मतलब चौथा electron पांचवा छटा फिर यहां पर आएगा seven eight फिर nine ten ऐसे कर ठीक है तो अभी तो हमारा d2 है तो d2 में तो देख पा रहे हो कि strong field हो या weak field हो दोनों configuration क्या हो गए same two same हो गए t2g में two हो गए और e g में क्या हो गया zero तो यह भी same है sfl में भी और wfl में भी दोनों में same है तो अब cfse निकाल लेंगे cfse में क्या आएगा यह वाला factor तो zero ही रहना है तो यह वाले factor को ही ले लें कि वाल माइनस point four delta o multiplied by two pairing हो नहीं रही है तो pairing energy भी zero है उपर वाला factor भी zero है पूरा लिखने की जरूरत है समझ आगी यह बात अर्णिम बोर्ट पर देखिए टी थ्री configuration टी थ्री में क्या करें अब तीन भर दो वीक फिल्ड और इस्ट्राउं पास इसमें तीन भर दी है अब इजी में और यहां पर किसमें भरना है टी टू जी वन टू थ्री इस्ट्राउंग में भी यही सीन है सेम तू सेम वन टू थ्री कई बार बुक्स में वो भी बना हुआ होगा आपका और्बाइटल्स बने होंगे हमके ओल लाइन खीच के दिखा रहे हैं जो सही तरीका होता है क्या ब्लॉक बनाते हैं ब्लॉक बनाके इसमें एलेक्टरॉन फिल करते हैं एक, दो तीन होता है तो दोनों का कॉन्फिग्रेशन तो सेम टू सेम ही है T2G3 पेरिंग एनर्जी सी एफसी का भी वही हाल है क्या हो जाएगा तीन एलेक्टरॉन हो है अभी तक जो हमें तीनों स्पिसीज मिली है T1, D2, D3 में स्ट्रॉंग फिल्डो या वीक फिल्डो दोनों के दोनों क्या है अपने पैरा मेंगनेटिक क्योंकि एनर्जी एलेक्टरॉन है ना तो तीनों स्पिसीज क्या होंगी पैरा होगी ये भी पैरा है ये भी पैरा है और इसके पहले वाले भी क्या है पैरा अब T4 से पिक्चर क्या होगा थोड़ा सा अलग हो सकता T4 देख लेते हैं पांच भरने हैं तो औरीजनल में तो ऐसे ही फिर उसके बाद EG और T2 वीक फिल्ड में तो वही रूल चलना है क्या पांच भरने एक चार भरने है तो तीन और फिर वीक फिल्ड है तो उपर ले जाते हैं पेरिंग नहीं करानी है नू पेरिंग तब कराना है जब सिच्वेशन बचे नहीं चार देख पा रहे हैं वीक फिल्ड में तो कन्फिग्रेशन क्या बनता है T2 G3 E G1 अगर इस ट्रॉंग फिल्ड ले लो तो क्या सीन बन जाएगा आपका यह सब तो सेम टू सेम है यह बार बार करेंगे करके देखेंगे तो आपको भी टिकत नहीं आएगे इस ट्रॉंग फिल्ड है कितने बने है अचा है 1, 2, 3 4 यहीं पे डबलिंग करती है उपर नहीं गए पहले इसका अकाउंट क्लियर करके तब ही अपनों उपर बढ़ेंगे तो कांफिग्रेशन क्या बनता है T2G 4BG 0 ठीक CFS ही लिखे है उपर वाले के लिए क्या लिखते थे 0.6 लिखते थे प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन है उपर वाले में माइनस में नीचे वाले को लिखते थे 0.4 delta हो कितने इलेक्ट्रॉन है 1,2 यहाँ पे कोई पेरिंग नहीं थी यहाँ पे भी कोई पेरिंग नहीं दिखाए दे रही है पेरिंग एनर्जी भी क्या हो जाएगी value क्या आ जाएगी 0.6 delta हो और minus 1.2 delta हो तो कितना आ जाएगा minus में 0.6 delta हो यहां पे लिक्त हूँ minus में 0.6 delta यह value ठीक है दूसरे वाले के लिए निकाले इसके लिए निकालना है तो उपर वाले में कोई electron है? नहीं है तो 0.6 वाला factor जो delta O वाला वो तो 0 ही होना है minus में 0.4 delta O कितने electron है? 4 जितने electron है? उतना लिखना है 4 फिर उसके बाद pairing energy लिखनी है ओरिजनल में कोई pair नहीं था यहां पे एक pair डबलब हो गया तो pairing energy P into 1 तो कितनी आ गई value? यह 0.4 और minus 1 point 6 delta O plus P plus P ठीक है? यह क्या था? pair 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 a magnetic यह क्या हो गया? डाया होगा कि पैर आई होगा ध्यान से देखो पैरिंग होई है लेकिन अनपेर्ड एलेक्ट्रॉन तो अभी भी प्रिजेंट है ना पूरी पैरिंग थोड़ी होई है पूरी तो हुई नहीं है D6 पर जब पहुचेंगे तब पूरी पैरिंग होगी तो यह क्या हो गया यह भी क्या हो गया ठीक है तो D1, D2, D3 में अलग अलग नहीं थे configuration, weak field, strong field दोनों में सेम आया था CFSC भी सेम आया थी जैसे ही D4 आया उसमें दोनों में क्या आ गया चेंज आ गया configuration भी चेंज हो गया और आपका configuration चेंज होते ही बाकी चीजें भी चेंज होना स्टार्ट हो जाए D5 का लिख लें पाँच एलेक्ट्रॉन सीधे सीधे भर दिये एक, दो, तीन, चार, पाँच यह किस में है ठीक, ठीक, configuration, T2G3, EG2, कोई दिखकर, CFC, इसको 0.6 वाला लिखते है न, delta O, कितने एलेक्ट्रॉन है? 2, और यहाँ पर क्या है? minus वाला pairing, pairing तो कहीं कुछ दिखाई दे नहीं रही है total answer 0 आएगा, कैसे? यह 1.2 और वो 1.2 आजा रहा है ध्यान रखो, कोई भी ऐसा system जहाँ पर CFC 0 आ जाती है वो system stable होता है जब configuration हम लोग पढ़ते हैं, electronic configuration तो क्या भूला जाता है? कि half field configuration और full field configuration stability जादा होती है, partial field के comparison में यहाँ पर क्या आ गया? CFC 0 इसका indication क्या है? क्या मतलब है? stable configuration अब देखेंगे कहाँ पर और आएगा? है ना? अच्छा T5 strong field में आ जाए पांच ऐसे कैसे भर दी है? strong field है तो एक, दो, तीन, चार, पांच जब यहाँ पूरे भर जाएंगे तब ओपर जाएंगे तो क्या configuration बन गया? T2G 5 EG C कोई दिक्कत? CFC लिख दो CFC बोलो, देवांग बोलो जरा CFC CFC बोलिए यहाँ पर 0.6 delta हो multiplied by 0 क्योंकि है नहीं कोई electron नीचे बाले में minus delta हो, कितने? pairing energy क्योंकि यहाँ पर कोई pair नहीं था यहाँ पर माल लो एक pair होता और यहाँ पर दो pair आते हैं तो pairing energy कितनी लेते हैं? 1 लेते हैं, क्योंकि यहाँ अल्रेड़ी एक pair था extra कितनी pairing होई? वो देखते हैं, यहाँ पर कोई pair नहीं है एक pair, दो pairing होगई तो दो pairing energy 2P लगा दें तो यह वाला factor क्या आ जाएगा? यह factor क्या आ जाएगा? 2 आ जाएगा माइनस में आपने 2 को common ले लिया ठीक है? सही लिखा है CFAC आ जानी है यह किसका था? T5 तो यह पैरा है कि डाया है? यह तो पैरा ही है और यह वाला पैरा भी है और stable भी हो गया और यह भी क्या है? T6 होते क्या हो जाएगा? डाया बनेगा T6 अगर configuration है तो 2, 3, 4, 5, 6 है ना? यह original वाला था EG वाले में T2G वाले में weak field के लिए है तो weak field में तो एक एक करके ही भरना 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 चिक इदर वाले में यह scene तो एकदम सेम है कितने बढ़ते हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6 पूरे फ़र गए? 6 के 6 यहां क्या configuration मिल गया? T2G 6 EG 0 CFAC निकाल लेंगे? यह SPC क्या बन गई? यह SPC क्या बन गई? अच्छा अब अब सुनो CFAC निकालो इसके लिए क्या बनेगी? यहां पर यहां पर पेरिंग एक थी यहां पर भी पेरिंग एक ही है एक्स्ट्रा पेरिंग नहीं हुई तो एक्स्ट्रा नहीं है तो तो वैलू क्या आगई? यह 1.2 हो गया ठीक है? अगले में देखो इसमें उपर में तो कुछ है ही नहीं उपर वाला फेक्टर तो जीरो ही है नीचे वाला फेक्टर आएगा पेरिंग देख लो तो एक पेर था यहां पे कितने हो गए? तीन पेर हो गए तो एक्स्ट्रा पेर कितने हुए है? दो और हुए है तो टूपी कर लेंगे अब दी क्या था यह? 6 था दी 7 दी 7 करो दी 7 करो, दी 8 करो, दी 9 करो, दी 10 करो देखो, किसमें सेम आता है, किसमें CFSE 0 आती है, किसी एक में 0 भी आएगी रूल सबको समझ आ गया है ना? हेलो? हाँ, हाँ, हेमां क्या कह रहा है? हाँ, डी 10 में 0 हो जानी चाहिए, फुल फिल कॉन्फिगरेश्ट दी 7 करना है, फिर क्या करना है? हाँ यह किसका है, ओक्टाइडर्ट फिल का है, इसी तरी किसे टेट्रा का भी निकाल सकते हैं? जेस्ट अपोजिट करना है, बोर्ड पे नहीं देखिएगा, मैं कर रही हूँ, फिर आप चेक करेंगे अपना अपना करो करेंद बोर्ड आपना हूँ, एग हाँ करेंद़। झाल झाल करेंद़। यह करेंद़। यही आ रहा है, same configuration weak field or strong field में परनिम समझ में आ रहा है, कर पा रहे हो परनिम पर पा रहे हो परो भाई यही आ रहा है सिए फेसी लिखलो दोनों में हाँ क्या कुछ गर्बा करती है क्या है यह यह फाइव है, फाइव है फाइव एलेक्ट्रों ठीक है और दूसरे बाले का क्या लिखोगे जीरो पॉइंट सिक्स डेल्टा हो प्लस टूपी कैसे होगा दो पेरिंग तो पहले ही है अब लास्ट में तीन पेरिंग हो रही है तो वन पी तो आएगा कर लेंगे अब तो कॉन्फिग्रेशन अलगा लगा है D7 का भी D8 और D10 D9 का करके देखो D8 में दोनों सेम है क्या लगा है दोनों का सेम आएगा सुरू के सेम होते हैं D1, D2, D3 और दी 8 D9 और D10 10 का भी same ही आएगा 10 भरोगे तो सब pair ही हो जाएगे 5 ही तो option है अपने पास CFSC 0 आएगी 10 में देखो T8 T9 और T10 इन तीनों में weak field हो यह strong field हो सेकर कुछ कह रहा हो हाँ बोलो back quality कहाँ पे 0 P देखो यहाँ इस से देखते हैं यहाँ पे 2 pair हैं final में भी कितने हैं 2 पेर हैं अब एक्स्ट्रा पेरिंग नहीं हुए पहले ही 2 pair थे अभी भी 2 pair हैं जो extra pair होंगे उसको ही count करते हैं अगर मालनो यह 3 pair हो जाते हैं तब पेरिंग एनरजी आ जाती हैं वो भी एक पेरिंग एनरजी यहाँ पे तेको 1 P लिखा है यहाँ पे 2 pair थे यहाँ पे कितने pair हो गए 3 pair तो एक extra pair हो तो 1 P औरीजनल से इसलिए औरीजनल को बार-बार लिखना पड़ता है compare कर लिखे हर जगे जरूत नहीं होती है लेकिन लिखते है D10 में 0 आरी ना CFSE देखो D8, D9 और D10 का configuration दोनों-दोनों में क्या आएगा? Same to same आएगा कैसे? EG में भरोगे और T2G में भरोगे 5 6 7 8 Strong field अगर है तो Strong field अगर है तो 1 2 3 4 5 6 7 8 Configuration same है, देख पारे हो? T8 का 1, 7 आएगा यही तो कल गड़बड हुई थी, यही वाला पॉइंट का लगड़ हुआ हमें लोग एक साथ रख दे रहे थे, एक साथ नहीं रखना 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 कैसे है, one by one तो SFL में ध्यान रखना है कि पहले नीचे वाले पूरे भर जाएंगे, तब उपर वाले पर जाएंगे, तो overall में देखा, इसका configuration, इसका configuration, D8 का, same to same है, तो CFSE भी के आएगी, same आएगी, लिख लेंगे, D9 का भी यही इसी तरीके की चीज रहेगी, pairing energy वेगर देख लिजेगा, यहां पर 5 मैंने वो नहीं बनाया ना, शुरू आ ले, pairing energy को देख ले ना, 9, weak field में, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, यही है ना, और strong field में क्या हो जाएगा, 9 का, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, same to same, D10 में तो पूरी काहानी, same to same ही होनी है, weak field में, एक-एक करके भर रहे हैं, strong field में, नीचे बाले को फिल कर दो, फिर, उपर वाला पूरा sequence से फिल करना है, एक साथ जैसे मैं कर रहे हैं, वैसे हो, तो D1, D2, D3, D8, D9, D10 का configuration क्या रहता है, same रहता है, 0 नहीं same, इसका मतलब यह है, क्या मतलब निकला, कि आपका, जो, strong field और weak field हैं, वो, beach वाले ही configuration आपको effect डालेगा, और यहां पे CFSE क्या आई थी, 0, D10 configuration में CFSE क्या आई थी, 0, यानि कि stable, कुछ कहना चाहते हो, स्वारांज, क्या, D1, D2, D3, D8, और क्या था, D9 और D10, इसमें configuration क्या आ रहा है, same, ठीक, अब tetrahydral field हो तो कर लेंगे, दे दूं, करिए, नहीं मैं क्यों बता हूँ, अब क्या change करना है, T2G को नीचे, और T2G को उपर, EG को नीचे, और कुछ थोड़ी करना है, असमें, कुछ करना ही नहीं है, टेट्राःट्रा, field है, और क्या है, field, और strong field में लिखना है आपको, T6 configuration है, चलो, बना दो जल्दी से, पहले EG उपर आ रहा था, अब ही क्या आ जाएगा, T2G उपर आ रहा है, टेट्राःट्राःट्राइल में यही डिफ्रेंस है ना, चलो, rule वही है, T6 फिल करने का, T6 फिल करने टेट्राइट, T6, कहां तक में नहीं क्यों लेकर, राशी है मांग, clear हो रही है बात, बात बात बेsरेंस, यह मैं द Kennे, a lot of बात बात, बात बात, बात है बात, क ne 생का में क्यों बात झाल झाल आ रहा हुआ है, तुम से करके देखे. अलग-अलग आ रहा है टी-छिक्स में दोनों, औरसी एफ ऐसी? करें करके बताएं करके बताएं तब चेक करो जहां दो है वहां उसे 5.6 जहां दो और बैटल है वहां 5.6 है क्या हो आर निम क्या मुस्कुराए जा है रिम का अपना अलगी चलता है टी शिक्स चलो भईया फिल करो पहले किसमें फिल कर रहा है यह वीक फिल्ड लिगेंड है एक, तो, टी, चार, पांच, ची, पन्फिगरेशन, टी, टूजी, थ्री, एजी, टोटल एलेक्ट्रॉन लिखते हैं, पहले टी, सिक्स भड़ते हैं, तो कैसे भड़ते हैं, पहले, इसी निकाल ले, यहां पे क्या लिखोगे, यह उपर वाला जो है, उपर वाला पॉइंट फोर हो जाएगा, और उपर वाला पॉजिटीट उपर, इचे वाला क्या हो जाएगा, डेल्टा टी, ने लगा दे, उपर कितने एलेक्रोन है, तीन है, माइनस में, थ्री है, ना, पेरिंग में कर देख लो, एक ही पेर था, याँ में एक ही पेर है, तो कोई फराख, कांसर कितना आगे है, ठीक है, वाले में देख लो, इस्ट्रॉंग फिल्ड पे, ये तो सेम ही रहे है, ती सिक्स बर दिया, अब, पहले नीचे का पूरा होगा, चार बढ़ दिया, फिर उनपर, ठीक है, तो टी टू जी में कितने आए, इसमें पॉइंट्स, फोर का मल्टिप्लाई करना, माइनस, सीरो पॉइंट सिक्स, टेल्टा टी मल्टिप्लाई बाई, फोर, और पेरिंग देख लो, यहां पे एक पेर था, यहां पे दो पेर हो गया, तो एक्स्ट्रा कितने पेर आए, एक की आए, तो वैल्यू क्या जाएगी, कितना हो गया, 0.8, और वो कितना है, 2.4, तो माइनस में 1.6 है, दिल्टर टी प्लस, पी, ठीक है, कोई दिकत, अफसाव, राइट वाला, मैंने कैमरा है लादिया हो, कहां तक दिख रहा है बताना, बताना कहां तक, प्लस तक दे क्रा एक मेने प्लस था एक हां, यहाहां तक walणी ? या दी इतना चोड़ के लिखना हुआ हो, अर इदर लेप्ट में सारडे क्रा है, मैंने कैमरा हिला हूं, लेप्ट में पूरा पूरा प्लस थाम तक प्लस थाम ने उतना खोड़ दूत, तो उसको थोड़ा सिफ्ट कर दे प्लस तक दिखाई दे रहा है अभी दिख रहा है प्लस पी अब कर लेंगे अच्छा आउटर और पाइटल कॉम्प्लेक्स इनर और और वाइटल कॉम्प्लेक्स ही तो पता कर लेंगे बता लेंगे आउटर इनर कैसे होता है उससे hybridization से ठीक है? outer orbital और जहां पे strong field ligand लगता है वहां पे क्या हो जाती है? pairing हो जाती है pairing होने की वज़े से जो आपका वो होता है pairing होने की वज़े से magnetic moment कम हो जाता है तो कि unpaired electron कम हो जाते हैं तो उसको हम लोग बोलते है spin free complex ठीक है? और अगर आपकी pairing नहीं होगी weak field देख रहे हो तो वहां पे हम लोग बोलते हैं उसको पताने क्या बोलते हैं spin से ही related करके हाँ, high spin and low spin अब ये question कर डालो question इस पे ध्यान नहीं देना है question क्या है? NICO hole 4, NICN hole 4 minus 2, CONS 3 hole 6 plus 3, NICL roll 4 minus 2 इसमें configure वो बताना है ये करा चुके होगे आपको 2000 में आया हुआ है नहीं hybridization बताना है कर लेंगे ना hybridization नहीं कर पाएंगे तो बताऊं तो ये चलो, ये बाला बताओ tetrahydral shape है तो किसका tetrahydral shape है? चेक करना, answer लेहा हुआ है लेकिन फिर भी कि यह नहीं कराया है था मैं हाइब्रिडाइजेशन चेक कर रहा है उससे पता लगेगा शेप कैसा है कि यह कॉर्डिनेशन नंबर फॉर में स्कॉयर प्लेनर कॉम्पलेक्स नहीं है कि कॉर्डिनेशन नंबर फॉर में दो आते हैं कि यह जब जिसीं हाइब्रिडाइजेशन कराया था उस दिन एक रूल कराया था आपको अगर वह रूल याद होगा तो बात अपनी बन जाएगी कैसे रूल बचाया था कि पीडी पीटी के कॉर्डिनेशन नंबर फॉर वाले जो कंपाउंड होते हैं वो कैसे होते हैं स्क्वायर प्लेणर तो पीडी और पीटी के यह और यह यह क्या हो जाएंगे स्क्वायर प्लेणर हो जाएंगे तो यह भी स्क्वायर प्लेणर हो गया और यह भी क्या हो गया स्क्वायर प्लेणर हो गया अब दो में चूस करना है तो निकल का ना चाहिए ना देखो किसमें आ रहा है आलस नहीं करो जल्दी इल्दी configuration लिखो बैठे हुमें है हां क्या निकिल का निकिल का 3D8 4S2 28 होता है 3D8 4S2 28 मतला 3D8 3D7 27 3D7 4S2 cobalt का ओ भाई चाउजिस तक याद करने के लिए बोले कि ओ भाई अभी तक याद हुए है यह 30 तक ही यह तक ही यह तक ही क्या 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 second का dsp2 आ गया तो last ही बनेगा क्या है मैं पिटाई कर दूंगी तुम लोग की n i c l whole 4 क्या दिया हुआ है minus 2 दो ही तो चेक करने इतनी देर लग रही है यहाँ पर अगर देखें तो nickel का क्या जाएगा plus 2 इसका मतलब 3d8 4s 0 ठीक है अब क्या करना है 3d8 का box बनाने box बनाने अब क्या करें पेरिंग कर दें अब पेरिंग होगी नहीं पेरिंग तो होगी नहीं क्योंकि CL क्या है no pairing तो pairing नहीं होगी तो आगे वाले ही मिलेंगे 4s मिलेगा और कौन मिलेगा 4s and 4p यहीं मिलेगे यही hybridization में जाएंगे तो 4cl यहीं पर आ करके attach होगे ठीक है तो hybridization क्या हो जाएगा sp3 sp3 का मतलब tetra कोई दिकत तब भी नहीं जन्दी से बताते है तुमने बता दिया था जिसने बता दिया था तो अच्छी बात है जिसने नहीं बता था तो चार लोग तो बत बैठे हुए मैं भी करते है तुमने तो कर दिया था एक-दो लोगों ने कर दिया था तुम तो 2080 पूछे जा रहे थे हैं, शलो अग्ला करो, पहले इसमें लगे हुए है, लास्ट येर का है तो, compound है HDCO SCN, whole 4 SCN का होता है, minus 1 charge, spin only magnetic moment निकालना है, हाँ, spin only से जो अपनी जगे पर, magnetic moment दो तरीके के होते हैं, एक axis पर और एक अपने उसी पर, point पर, बताएंगे दोनों का मतलब, HDC से क्या मतलब है, कोबाल का, minus 1 ले ले, बहुत सही, metal है, metal का, minus 1 ले ले, coordination number कितनी दिखाए दे रही, 4, minus 1 अगर चार्ज लगाते हो, तो HG किस में आजाएगा, plus 1 में आजाएगा, तो plus 1 मान के करो, तो कोबाल्ट की कितनी आगे, plus 3, बनाओ, configuration से निकालो, mu निकालना है, mu is equal to, under root n, n plus 2, minus 2, बच्चे कन्फ्यूज कर रही है, दादा जी है, बच्चे कन्फ्यूज कर रही है, कैसी एनी, strong field था कि weak field था, strong में लिखाय था मेरे, म lotsॉ में था कि स्ट्राँग में तो स्टाँड्र ladder के और ये साभन स्ट्राँग में कार बन वाले ये ये ठाइट्रोजन वाले नाइड्रोजोन काक्या donation sulfur से हो रहा है sulfur से donation हो रहा है जो metal के पगल में लिखा होता है उस सी donation होता है वीक है वही तो मैं भी कह रही है सब कहा आ गया HG plus 1 CO, SCN whole 4 इस पर कितना चार्ज है? minus 1 X माल लिया तो ये कितना आ गया? plus 3 ना? तो कोबाल प्लस 3 कोबाल का वैसे होता कितना है? 3D, 7 4S, 2 तीन एलेक्टरोन निकाल दें, दो ये ये वाले तो 3D, 6 बन गया 4S, 0 ठीक है? कान्फिगरेशन कौन सा बन गया? 3D, 6 तो 3D, 6 के कार्डिंग तो वह आना चाहिए मर्करी तो 2 में ही हो सकता है, या तो प्लस 2 में हो सकता है, या प्लस 1 में? अगर प्लस 2 करते हो, तो क्या आजाएगा? उदर माइनस 2 माइनस 2 मर्करी जो है, आपका दो ही स्टेट में होता है, या तो प्लस 2 या प्लस 1 अगर ये चेंज करें, हम लोग तो क्या सकता है? अगर ये प्लस 2 में है अगर ये मर्क, क्यूरिक है मर्क्यूरस नहीं है तो ये माइनस 2 तो ये माइनस 2, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? प्लस 2 आ गया तो 3D, 7 और 3D, 3D, 7 होगा तो एक, दो, 3, 4, 5, 6, 7 तो 3 अनपेड होगा है 3 अनपेड के एसाफ से तो आ जाएगा है ना 1, 15, 7, 4 2, 15, 6, 7, 9, 6, 8, 9, 9 नहीं, salt का नाम दिया है, क्या यहां पर मने फॉर्मॉला लिखती है ना नाम अगर देंगे एक मिनुट, इसमें होगा कॉश्म, फॉर का है ना, फॉर का इसमें रहता है मैंने जदी में फॉर्मॉला लिखती है 4 का कॉश्म लिए 4, 4, 4, 4, 4, 4 8, 9, 10 7, 7, 7 444 4 में था ही नहीं कुछ और से था इस पिन ओली मेगनेटिक मोमेंट आफ कमपाउंड केवल यही दे रखा है वो चीज नहीं दे रखा है नाम नहीं लिखा है नाम नहीं लिखा होगा तो पता होना चाहिए नहीं तो क्या होगा क्योंकि आंसर इसका रूट 15 है यानि कि यह जो सॉल्ट है यह कौना है? मर्क्यूरिक है कौना सॉल्ट है? मर्क्यूरिक कोबाल्ट प्लस टू लेंगे तभी यह बात बनेंगे कुछ जो सॉल्ट आचुके उनका तो करना ही पड़ेगा नहीं तो कैसे काम करने का इसमें नाम भी नहीं दिया है जो question है exactly अगर नाम नहीं दिया है तो कैसे कर पाएंगे चलो ये वाला करके दिखा दो CRCO whole 6 view नहीं कालना है 9 में आया हुआ जल्दी से बता दो इसमें तो कुछ का खास बात है CRCO whole 6 CO strong field regent है krypton नहीं chromium सुवानी करो जल्दी बैठो नहीं CO का कली बताय था ना क्लास में कार्बोनी इस ट्यूट्रल कितने भी मेटल कार्बोनील आजा है उसमें मेटल की ऑक्सिडेशन नंबर क्या आएगी 0 जल्दी करो chromium 0 यानि कि कोई चार्ड नहीं क्या चार्ड 0 तो chromium आ गया simple chromium तो एक्सेप्शन होता ही है 3D5, 4S, 1 chromium का configuration होता है 3D5 chromium का configuration होता है 3D5, 4S, 1 ठीक है कोबाल्ट क्या है क्या है कोबाल्ट सॉरी, कार्बोनील क्या है कार्बोनील क्या है कार्बोनील strong है ना CO क्या है strong है क्या करवा देगा pairing आठरे के साठे क्या हो जाएंगे six के छ एलेक्ट्रों पैर तो मेगनेटिक मॉममेंट क्या आने वाला है 0 0 नहीं आ जाएगा नहीं हिए पैरिक पैरिंग वगई ना कार्बोनेल वाति जाकई कार्बोनेल की वजे लोल म्म चिंग पैरिक हा झारो इस लेकिन चार्ज नहीं इसलिए जीरो नहीं है उन पेर्ड एलेक्टरॉन नहीं को वार्ड ने आकर कैया करवाती पेरिंग और मुझे पार्बड ले बार-बार कोवाड को अ नहीं तो अगर पेरिंग नहीं करवाता तो 3D5, 4S1, 6 एलेक्ट्रॉन थे अनपेर्ड, magnetic moment आता, अच्छा गता, second वाले का आ गया, second वाले में nickel किसमे है, plus 2 में, तो क्या है, 3D8, 4S, 0, CL क्या होता है, weak field, तो weak field pairing तो करवाएगा नहीं, weak field है, pairing करवाएगा नहीं, तो लिखते थे हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 electron बढ़ते हैं, कितने आगे unpaired, 2, 2 unpaired आगे, तो mu is equal to, rotate आगे, तो root 8 की value किसके करीब है, 8, 2, ठीक है, अगला करो, कर डालो भी इसके question, क्या दिका है, कितना लिखती हैं, क्या है, Ni plus 2, देखो, Cl minus के साथ complex बना रहा है, Cn minus के साथ complex बना रहा है, H2O के साथ complex बना रहा है, यानि तीन complexes की बात की जा रही है, ठीक है, पूछ क्या रहे हैं आप से, कि ये जो तीनों complexes होंगे, ये कैसे बनेंगे, सीक्वेंस दिया हुआ है, octahedral, tetrahedral, square planar, square planar, tetrahedral, octahedral, T जो लिखा है, वो tetrahedral, square planar के लिए, SQP लिखा हुआ है, octahedral के लिए, OC लिखा हुआ है, तो थोड़ा सांताजा लगाईए, कि निकल अगर, Cl minus के साथ बनाएगा, C N minus के साथ बनाएगा, और H2O के साथ बनाएगा, तो कैसा बनाना चाहिए, सोचिये, J E का कुश्चन है, 11 का, 11 में का मतलब है कि आपका, 8 का कुश्चन है, 13 में अलग हुआ था, में इंसर हुआ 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 है, सोचिये था, N I plus 2 है, कॉंपलेक्स कैसा है, प्लस टू का, मतलब आपको निकल और C L को कमबाइन करके, ऐसे कॉंपलेक्स का फॉर्मला लिखना है, जिसमें निकल की ऑक्सिडेशन नंबर क्या आजा है, प्लस टू हुआ, तो दो ही ऑप्शन है अपने पास, या तो चार लगा लो, या छे लगा लो, दो ही ऑप्शन तो होते हैं, तो उसमें अन्दाजा मारें के ने पहला वाला सही लगेंगा तो, एक अंसर भी अगर सही आ गया, और वो पहला दूसरे में से नहीं है, तो अन्दाजा हम लगा सका हूँ, ये 3D8 वाला, तो इसको क्या बता रहा हूँ, टेटर, आंसर मैच करा ना आपको, की 3D8 है, तो ये इसका क्या hybridization बनेगा, फिर उसके according answer बनेगा, ये टेटराइडरल है, ये क्या है, बनाया जाए, बनाया जाए, चले, स्टार्ट करें, चलो परिया, करो, किस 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 के साथ बनाने है, बनाने है, किस किस की का कॉंप्लेक्स, क्या जाए, बनाना है, बनाना है, और किसके साथ दूसरा? Cn- के साथ और तीसरा किसके साथ बनाना है? H2O के साथ अब क्या देखना है हमको? Geometry देखना है अगर है तो इसका मतलब 6 लगाना है हमको और टेटरहेटरल है तो कितना लगाना है? चार लगाना है square planer में भी आपको चार ही लगाना है तो अगर हम nickel का देखें पहला वाला इसका बना ले NiCl4 minus 2 अगर बना के देखें तो nickel की निकल का वो plus 2 आ रहा है क्या है? प्लस 2 आना चाहिए न ये भी दिया हुआ है condition ठीक है? तो प्लस 2 आ रहा है यहाँ पे निकल का oxidation ठीक है भाई? अब देखते हैं CL4 minus के according और coordination number 4 लेते हैं तो आपका क्या बनता है? तो प्लस 2 है तो क्या हो गया? 3D8 4S 0 यही हो गया CL कैसा होता है? CL minus weak field agent है तो pairing तो करवाएगा नहीं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 electron हो गया ठीक है? अब यहाँ पे कौन है? S यहाँ पे कौन है? B यह 4S है यह 4P अब hybridization pairing करवाएगा नहीं तो hybridization को option यही है अगर यही option है तो यहाँ पे सीदे सीदे picture clear हो रही है कि अगर coordination number 4 का compound बनाते हो तो ही निकल पे plus 2 charge आएगा और तो ही यहाँ पे hybridization कैसा आएगा? SP 3 और SP 3 आएगा तो geometric कैसी होगी? Tetra-Hetral तो answer थो हमें पहले ही पता लग गया क्योंकि एक ही option में Tetra-Hetral पहला है ठीक है? अब इसके according दूसरों को भी चेक कर लेते हैं square planar and octa हेटो CN- का अगर plus 2 बनाना है तो यह भी coordination number 4 ही लोगे तो क्योंकि अगर 6 लोगे तो क्या बन जाएगा? निकल पे 4 इतना नहीं आएगा ना अगर तुम निकल के साथ अगर 6 लगा देते हो तो कोई complex बन सकता है क्या? और 6 लगाते ही तुमारे option में क्या चला जाएगा? octahedral चला जाएगा coordination number 6 के compound क्या होते हैं? octahedral हो जाते हैं तो अगर tetrahedral लगाते हैं हम लोग तो यही formula बना दे सिधे-सिधे यही बना दे तो इस case में निकल का क्या आ गया? plus 2 तो फिर से यही 3D 8, 4S, 0 यह configuration है अब CN- क्या है? strong field ligand है आपको पता है तो क्या करवाएगा? pairing pairing करवाएगा तो 3D 8 में क्या हो जाएगी? pairing हो जाएगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ सारे के सारे pair हो गए जब सारे के सारे pair हो गए तो D यह मिल गया अंदर वाला S मिल गया 4 चाहिए तो मतलब 4 रेडिकल चाहिए तो P के दो मिल गया तो क्या बन गया? D S P P S Q ए ठीक है? इस लास्ट वाला की पिक्चर कर पीचर क्लियर अगर करनी है तो कैसे खर सकते हैं? up car nple और प्लिचार बादे गा प्लस्टू चार्ज जालना पड़ेगा क्योंकि शुरू में ही कंडिशन थी है निकल प्लस्टू है तो आप क्या बन क्या है वही है प्लस्टू तो 3D8, 4S, 0, 6 क्यों लिया? कोई पूछ रहा है 6 क्यों लिया? और कोंशन के क्योंडिक चल रहा है और को इसमें चीज ऐसे दी रहे है तो 3D8 और यह एसटू हो भी कैसा होता है यापका स्टू भी आपका वीक फिल्ड लेगेंट होता है अगर यहां पर 3D8 है तो बन पाहेगा प्लस्ट पाहेगा क्या क्योंडिकू है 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 तो एस टू खाली करा पाएगा यह लगाने तो क्या करना पड़ेगा बाहर वाले लेने पड़ेगा मतलब किसको लेना पड़ेगा इसको आउटर टी इसको किसको लोग है यह 3D था यह 4S है 4P और किसको involve करोगे 4T कितने लोगे 4S 3P और 2T तभी तो 6 को occupy कराओगे तो कौन सा hybridization मिल जाएगा पर इतना solve नहीं करना था अगर एक पहला वाला टेट्राइडल की condition बन गई है तो पहला ही चेक करके क्योंकि एक यह option टेट्रा का है तो confidently answer कॉम लो बनते हैं अभी आरा है अभी आ रहा है क्या चेप्टर चेप्टर अभी isomerism रह गया मेजे यह सब जो बता चुके हैं यह बता चुके हैं नहीं सब कपैरिंग होगी कपैरिंग होगी कप नहीं पेरिंग हां यह उस पर लिखा हुआ है ना लास्ट यर तो उस पे पढ़ाते थे ती नव टैप पे उसका प sque ti आस्ट आया जियर तो टैप पे चलता थे का उसका ही हुआ यह कर लेंगे कुछ खास बात है इसमें, नाइंटीन में आया हुआ है, वैनेडियम, यह आपका होमबग कॉस्चिन है, यह निकालना है आपने, ठीक है, इस्पिन ओनली बैंग्नेटिक मॉवमेंट निकालना है, इसलिए कॉंपलेक्स कैसा बनेगा, सिएनटीन, सब क्या है, श्ट्रॉँड है, इसलिए इसे कॉंपलेंचन होते है, neural spin mode。」 पमेंटीन का कर देने, बदर ईकुट्राइए कह था है, जब लेंगे, यह वाल टॅर्ड रेह 순간 है कि अर्म कराया था था हां तो ऐसे ही जो होगी है 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d पाने की गोटल नहीं है यह नहीं है चलो यह कोश्चन तो करो view निकालना है कल किया था कली किया था इतनी तेज़ी से confidently बोल रहा है चलो अगला कर लो कोश्चन बहुत है कोश्चन की कम ही थोड़ी नहीं कलर पढ़ा दे तब यह टफ वाला करो कलर पढ़ा दे कलर नहीं आएगा कॉंपलेक्स है कलर पढ़ा दे लोग सुद्रोग है नहीं बिल्कुल इतनी बात यह करने की जरूरत है क्या कोई बिना हुटलब की बाते करे जा रहें करे जा रहें करे जा रहें चलो कर लो जल्दी से इसको कर लो सब तक मैं फिर आके कलर पताते कर दो जाएगा करे जाएगा कर दो जाएगा कर दो जाएगा कर दो जाएगा जो चीज याद कर रही है वो याद करनी ही पड़ेगी हाँ बहुत कुछ है कर देटा कुछ मिलेगा है नहीं डेटा जब कुछ मिलेगा नहीं तो याद तो करना पड़ेगा ना कोशन यही लिखा हुआ यह बाकि जो वे डेटा चाहिए सब दिमाग दो जाएगा कर दो दो जाएगा इसी निकाली थी इतना टाइम लग दिया अभी लिट्विट्या नहीं जैसे फिल करना था वैसे फिल करना है करना कि दिस्यों फिल्ड अक्टा हेड्रल है तो रूल तो वही लगना है जो पताया था एजी और टीट्टुजी बढ़ दो जल्दी जल्दी से इतल गया बताओ चेक कर दो सुआनी देखो आराम से आराम कर रही थी फिर अभी बोल रही अरे उससी से करना था मुझे लगा नहीं चीज है को आपका क्या करना है पहले चार्ज देख लिया जाए तो एक्स अब चेक कर लो अब बता रही हूं चेक कर तो एक्स इस इक्स इक्टु क्या गया प्लस कोबाल्ट में क्या आगए प्लस तो कोबाल्ट होता क्या है 3D 7 4S 2 तो यह क्या बन गया 3D 6 4S 3D 6 कॉन्फिगरेशन को फिल कर देना है किसमें फिल करना है इजी और इंडू जी में यही तो थे तो फिल कर दें 6 लेकेंड देख लो एफ भी आपका वीक में आता है और हैस्टू ओ अच्छा देखो यह कंडीशन भी देख लो इसको भी देख लो इस दे दिया तो पेरिंग एनर्जी ज्यादा है डेल्टा ओ कम है डेल्टा ओ जब क इस कंडिशन के कॉर्डिंग भी पता चल गया कि नौ पेरिंग और यहां पे वीक फिल्ड अगे थे उससे भी पता चल गया कि दो पेरिंग ए और यह भी क्या है आपका वीक फिल्ड तो आपकी पेरिंग नहीं कर ली है छे येलेक्ट्रॉन पढ़ने है तो 1,2,3,4,5,6 बर तो इतना लिखने की एक्जाम में यह सब लिखने की तुरूत है नहीं इसके एकॉर्डिंग सीधे-सीधे निकालो 0.6 डेल्टा O multiplied by 2 माइनस में 0.4 डेल्टा O multiplied by पेरिंग एनर्जी देख लो पहले D6 हा 1, 2, 3, 4, 5, 6 एक पेर था और बाद में भी एक ही पेर तो एक्स्टा पेर तो कुछ हुआ नहीं तो पेरिंग एनर्जी क्या हो जाएगी जीद तो वैलू क्या आगई देख लो यह 1.2 है और यह कितना है 1.6 तो माइनस में ठीक है ज़िए अब पूरा पूर्ट दिख रहा है क्या नहीं पूरा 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 अच्छड़ कलर बता दें कलर वळा प्पिर कहां गया एक पूचा जाता आपसी की कलर आता कैसे हैं फिट इकलर किसी वजय से हैं तो सीधे पूचते हैं कि वजय से आता है तोसका अंसर सीधे बचे याद रेक्टे से निरी ट्रांशिंशन Kya रंखिते हैं डी डी ट्रांशिंशन kia होता है basically होता यह है कि पाहर से लाइट अब्सあーb की Campaign जैसे उक्ताइडरल में आपने देखा कि गिए ज्जी ज्यादा थी और चाइड़ी गव्द तो लाइट को जब अब्साब करता है complex, तो होता क्या है कि जो नीचे वाले energy, low energy वाले electron है, वो किस में चले जाते हैं? High energy, जैसे यहाँ पे था EG उपर है और T2G नीचे है, तो energy को एबजाब करके T2G का कोई electron किस में चला जाए? EG, चले गए, तो इसको भोलते हैं, D-D transition, एक D-orvital था, transition, अब इसकी वेज़े से color नहीं आता है, फिर उसके बाद, वो जब high energy पे जाता है, तो फिर से वो low energy पे आना चाहता है, ठीक है? क्योंकि जब energy कम होती है, तो stability क्या होती है? High होती है, energy कम होती है, तो stability high होती है, अभी आरी आवास? Hello? तो energy कम होगी, तो stability ज़ादा होगी, तो एक बार system, एक D-orvital से दूसरे पे जाता है, और फिर उसके बाद, थोड़े टाइम बाद, फिर से वापस आता है, जैसा हम इस spectrum में पढ़ते थे, ऐसा है, बट यहाँ पे इस phenomenon को नाम क्या दिया है, DD transition, low energy वाले D-orvital से electron गया, high energy वाले में, फिर उसके बाद high से, थोड़े टाइम बाद, फिर से वापस आता है, तो कुछ wavelength को emit करता है, वही जो wavelength होती है, emitted, उसके according हमें color, complex का दिखाई देता है, तो कई बार आशकल, complex का color पूछ ले रहे हैं, तो color दिखता कैसे हैं, देखो, हाँ, उस violet और इंडिगो को एकी के टेगरी में, यहाँ पर complex में दे दिया गया, एकी के टेगरी में तो एब्सॉब की इन्होंने light, और लो डी से, electron कहां गया, high D में, low और high क्या है, energy है, जैसे अगर, octahedral का example लोगे, तो octahedral का अगर example लेते हो, suppose, तो यह क्या है आपका नीचे वाला, T2, G, और उपर वाली high energy वाला क्या है, EG, माल लो एक electron यहाँ पे है, यहाँ से कहां पे चला जाए, इसमें चला जाए, ठीक है, तो इसको क्या बोलोगे, D, D, transition, रीजन पूछा जाए, तो क्या बताएंगे, कलर का रीजन क्या है, D, D, transition, फिर उसके बाद, यह electron फिर से कहां आता है, नीचे आता है, थोड़े टाइम के, बाद, तो थोड़े टाइम बाद, जब नीचे आता है, तो radiation को क्या करता है, पहले अब्जॉब किया था, फिर क्या करता है, एमिट करता है, तो नीचे आएगा तो, एमिशन करेगा, और फिर उसके recording क्या होगा, आपको color दिखाई देखा, तो यह जो color दिखते हैं, यह complementary color दिखाई देते हैं, कौन से color दिखते हैं, complementary, मतलब क्या है, यह एक यह जो, इस से पहले, next, color कौन से दिखेंगे, जैसे मान लो कि वॉयलेट अब्जॉब किया, तो आपको क्या दिखेगा, यह एलो दिखाई देगा, यह इसका complementary color है, तो यह अगर अब्सॉब कर रहा है, तो « Emit» कौनसी करेगा इह वाली करेगा तो आपको दिखेगा कौनसा ये कलर आपको को दिखाएगा जैसे मालनो blue absorb की हा सपोस तो कौनसी दिखेगी औरेंज बिखेगी इसका complementary यह बार सब को समझती है ये वाला कलर दिखेगा को तो कलर कौनसा दिखेगा वो आप कैसे पता लगाओगे absorb के complementary मानलो आपको बोल दिया कोई complex है इस color को absorb कर रहा है तो अब आपको क्या बताना है कि किस color का वो complex दिखेगा तो आपको यह वाली यह चीज याद हो नहीं चाहिए तो आप आराम से अब मानलो आपसे बोल दे कि यह है मतलब जो उसका absorption है वो blue green के बीच का है है ना मतलब दो combination दे दिये blue green के बीच का तो blue green के बीच का दे दिया तो कौन सा बन जाएगा orange और red बन जाए orange और red बन जाए तो अगर absorb यह हो रहे है यह range है तो emit क्या हो जाएगी मतलब color आपको कौन सा दिखेगा हाँ indigo violet को complex में इनोंने एक ही category में रख दिया इसलिए आई नहीं है ठीक है color की बाद colorful हो गई आपको clear हो गई अब एक चीज और समाई जो बसकर जो questions इसमें पीडिये पे में और भी questions डाले में मैंने उनको ट्राइ करके देखने हो आपकर लोगा आपसे हो अब यह question देख लिए किस पे बेज़ है advanced को question है तीन complex थी है पहला complex दिया हुआ MNCS whole 6 plus 6 N फिर उसके बाद दूसरा complex दिया MF6 minus 6 N चार्ज है फिर उसके बाद तीसरा complex दिया है MNH3 whole 6 N टीन complexes हैं टीनों को अगर ध्यान से देखो तो strong field कौन सा है ammonia और fluorine और NCS यह दोनों क्या है आपके NCS को थोड़ा सा strong मान सकते हो fluorine तो बिलकुल वीक हो गया NCS को किस बेसिस पे strong मान रहे हैं हम लो कि nitrogen donor है इसलिए कह सकते हैं लेकिन ammonia तो हाई होता है ammonia हाई होता है तो इन तीनों में सबसे जादा जो आपकी जहां पे strong field ligand लगा हुआ होगा वहां पे crystal field splitting energy सबसे जादा होगी ठीक है तो अगर तीनों को compare करो तो crystal field splitting energy किसमें जादा आएगी ammonia वाले केस किसमें आएगी जादा ammonia वाले तो इस्ट्रॉंग है NS3 और NCS हैलो जग क्या है वीक है तो इसके केस में डेल्टा हो सबसे जादा इसके केस में उससे कम और इसके केस में सबसे कम आनी चल कोश्चन से बसे है कोश्चन क्या कह रहा है कोश्चन बोल रहा है कि लेम्डा मैक्स की वैलू का एक ग्राफ दिया हुआ है ठीक है कि वो कैसा एमिट कर रहा है रेटिकेशन का ग्राफ दिया हुआ है लेम्डा मैक्स और उसको match कराना है कि कौन से complex का कौन सा graph है concept क्या लगाना है इतनी चीज तो समझ में आगे कि सबसे ज़्यादा delta O इसकी होगी ammonia वाले complex की जिसकी crystal field splitting energy ज़्यादा होगी उसका lambda max कम होगा क्योंकि formula हमको पता है E is equal to SC by lambda यहाँ पर फार्मूला क्या लगाते है E is equal to SC by lambda कोई भी radiation है इसके लिए हम लगा सकते है तो E inversely proportional किसके है lambda इसका मतलब जिसका CFSE ज़्यादा उसका lambda क्या होगा lambda max क्या होगा कम तो अभी हमने देखा कि ammonia वाला जो यह complex है इसकी CFSE सबसे जादा होगी क्योंकि strong field ligate लगा हुआ है तो इसका lambda max क्या होना चाहिए यह सबसे कम मैचिंग करानी थी अब ग्राफ देखा एक ग्राफ यह दिया हुआ A, दूसरा ग्राफ B, तीसरा ग्राफ C तो ammonia वाला कौन सा होगा जिसका lambda max सबसे चोटा होगा तो सबसे चोटा lambda max यही दिख रहा है इधर तो light की energy दिख रहा है अरे lambda max यह है यह इधर तो energy दिख रहा है यह lambda max है तो सबसे चोटा lambda max यह दिख रहा है फिर उससे बढ़ा यह वैलू आगे बढ़ रही है उससे बढ़ा यह उससे बढ़ा यह तो आपको एक चीज तो पता लग गई कि lambda max यह वाला जो है यह किसके लिए है यह वाला किसके लिए है अमोनिया वाले complex के लिए ठीक है क्योंकि यह lambda max क्या है smallest है और smallest किसके लिए होता है जिसके लिए CFE highest होगी और CSFE highest किसके लिए होगी strong field लेके लिए इतनी बात क्लियर है तो एक matching तो करा सकते है जो यह वाला complex है अमोनिया वाला वो आपका किस से मैच करेगा ए से ऐसे लिखा हुआ था कि अमोनिया वाले complex की मैचिंग ए है भी है सी है से करके option बने अब दूसरा देखो अब lambda max यह highest है तो highest किसका होगा जिसकी crystal field splitting कम होगी तो fluorine वाले की कम होगी तो इसका मतलब क्या बन गया कि भाई जो बी वाला होगा वो क्या होगा सी वाला हमने किसके लिए बना लिया अमोनिया के रिए मैचिंग होगी यह अमोनिया का complex अब सी वाले की क्या है लेम्डा मैक्स सबसे जादा है लेम्डा मैक्स अगर जादा है तो क्या होनी चाहिए सी एफसी सबसे कम होनी चाहिए सी एफसी सबसे कम किस के केस में होगी वीक फिल्ड लिगेंड के केस में वीक फिल्ड लिगेंड कौन सा है फ्लोरीन वाला complex तो इसका मतलब C की मैचिंग क्या हो गई? फ्लोरीन का कॉंपन तो आप S is मैचिंग थी, तो आपका B वाला क्या बन जाएगा? N6 बात समझ आई? कुश्चन किसका था? N6 21 का था या 20 का था? पिछली साल कर आए तो 20 कर आओ ठीक है? तो ये बात clear है सबको बाकी जो चीजें इसमें लिखी हुई है सारी वो हैं जो आपको कराई हुई है ये भी अब आप करी लोगे ये उसके options है जो पहला question है अभी जो question था उसके options है ये वाला देखेगा करके देखेगा आर यू के साथ एन लगा हुआ है और एफी के साथ क्या लगा हुआ है एस्टू लगा हुआ है कॉंप्लेक्स में ठीक है? बताना क्या है? तो इसमें आपको उसमें लिखना है क्या कहते है जो अभी बनाये थे set फील्ड कॉंसी होगी? अक्टाइडरल होगी? ये बाइडेंटेट है ना? तो कॉर्डिनेशन नमबर 6 वो भी कॉर्डिनेशन नमबर 6 तो अक्टाइडरल फील्ड में आपको configuration का मतलब किसमें लिखना है? ये configuration नहीं T2G और EG1 ये आपके questions है ये लिखा हुआ option ये ट्राइडरल करेंगे लिखना है अद्वांस को question है नहीं आएगा तो होगया अब आपको next आपको isomerism अब आपको isomerism पढ़ाएंगे और जो question इसमें नहीं आएंगे वो खूश लिखेंगे